खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन। नमस्कार, स्वागत है आपका India Time 24 News में। मैं आपके साथ Sakshi Singh. Punjab and Maharashtra cooperative bank में गड़बड़ी का खुलासा होने के बाद खाता धारकों की परेशानियां बढ़ गई हैं। बैंक से रकम नहीं निकाल पाने के कारण सोमवार को एक खाता धारक की सदमे से मौत हो गई। दरअसल मुंबई के रहने वाले संजय गुलाटी को एक के बाद एक कई बड़े झटके मिले, जिसके बाद उनकी मौत हो गई। संजय की पहले तो जेट एयरवेज से नौकरी चली गई, फिर बचत से वो किसी तरह से अपने परिवार के साथ गुजारा कर रहे थे। इसी बीच Punjab and Maharashtra cooperative bank में बड़े घोटाले का मामला सामने आ गया। संजय ने भी PMC में 90 लाख रुपए जमा कर रखे थे। संजय की जमा पूंजी यानी 90 लाख रुपए भी फंस गए। संजय निवेशकों के साथ सोमवार को एक रैली में शामिल हुए थे। उन्होंने वहां निवेशकों को रोते हुए देखा, पैसे लौटाने के लिए गिड़गिड़ाते हुए देखा। लोगों के दिल में भरी पीड़ा देखने के बाद जब वो घर लौटे तो कुछ ही देर बाद उनकी भी मौत हो गई। रिपोर्ट्स के मुताबिक संजय की मौत हार्ट अटैक की वजह से हुई है। संजय ओशीवारा के तारापुर गार्डन के रहने वाले थे। बता दें कि PMC बैंक में वित्तीय अनियमितता का मामला सामने आने के बाद केंद्रीय बैंक ने इस बैंक के ग्राहकों के लिए नकदी निकासी की सीमा तय करने के साथ ही बैंक पर कई तरह के अन्य प्रतिबंध लगा दिए हैं। PMC बैंक में फाइनेंशियल फ्रॉड लगभग एक दशक से चल रहा था। जांच कर रहे अधिकारियों का कहना है कि जॉय थॉमस की अगुवाई में बैंक मैनेजमेंट ने कंस्ट्रक्शन कंपनी यानी कि एचडीआईएल को फंड दिलाने के लिए हजारों डमी अकाउंट खोले हुए थे। ये खेल करीब 10 साल से चल रहा था। रेगुलेटर को पता चला है कि थॉमस और मैनेजमेंट के कुछ लोगों ने मिलकर 4,226 करोड़ रुपए सिर्फ एक ही कंपनी एचडीआईएल को दिए थे, जो अब दिवालिया हो गई है। बैंक की तरफ से बांटे गए कुल लोन का दो तिहाई हिस्सा सिर्फ एक कस्टमर को दिया गया था। ऐसे में इस बैंक का दिवाला पिट गया, जिसके बाद आरबीआई ने इसके कामकाज पर रोक लगा दी और डिपॉजिटर्स के पैसे निकालने की लिमिट तय कर दी। पहले आरबीआई ने बैंक के हर खाते से निकासी की ऊपरी सीमा एक हजार रुपए तय की थी, जिसे बढ़ाकर दस हजार रुपए कर दी गई। इसके बाद ये सीमा पच्चीस हजार कर दी गई और अब ये लिमिट चालीस हजार रुपए हो गई है। मुंबई पुलिस की आर्थिक अपराध शाखा यानी कि ईओडब्ल्यू की स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम ने राकेश वाधवान और उनके बेटे सारंग को गिरफ्तार करने के बाद एक स्थानीय अदालत के समक्ष पेश किया था। बैंकों के 4,355 करोड़ रुपए का चूना लगाने के आरोप में ईओडब्ल्यू ने एचडीआईएल तथा PMC bank के वरिष्ठ अधिकारियों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की थी। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बाकी की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए India Time 24 News. खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।